कोडिया जंग एसकेपी सेवन न्यूज नालंदा अनियंत्रिक ट्रक ने स्कूल पढ़ने जा रहे तीन बच्चे को कुछला, मौके पर एक की मौत नालंदा जिला के भागन बिगहा थाना इलाके के मौरा तालाब के समी 25 बीस पर अनियंत्रिक ट्रक ने स्कूल पढ़ने जा रहे तीन बच्चे को कुछल दिया जिससे एक छात्र की मौके पर ही मौत हो गई जबकि दो छात्र गंभीर रूप से जख नी हो गए छात्र की मौत से आक्रोशित रामीनों ने मौावजे की मांग को लेकर सड़क जाम कर दिया बताया जाता है कि तीनों बच्चे एक साथ स्कूल जा रहे थे इसी बीच विपरीग दिशा से तेज रफ्तार में आ रही ट्रक ने इन बच्चों को टक कर मार दी जिसमें आठ वर्षियर रिशी की मौके पर ही मौत हो गई जबकि आशीश और आकाश दोनों जखमी होगा ए, सभी बच्चे दलित परिवार के है सूचना मिलते ही भागन विगह थाना पुलिस और प्रशासनिक पदाधिकारी मौके पर पहुँचे और नियमानुसार मुआपजा दिये जाने का आश्वासन दिया तब जाकर जाम हटाया जा सका नालंदा से दीपक विश्व कर्मा की रिपोर्ट सब्सक्राइब कर दिया और दो बच्राइब कर दिया और दो बच्राइब को परसानी ना हो क्या नाम हो आपका राजवीर सिंवाट कर दो को सुचना मिला कि एक ट्रक है यह जा रहा है अच्राइब कर गए एक बच्चे की डेट हुई है एक बच्चे की डेट हुए लिए नहीं है तो बच्चा है तो बच्चा है तना हो ले बताने की गारे अच्ड़ है